तो दोस्तों, हमारे शरीर पर तिल का होना कुछ ना कुछ हमारे जीवन में रिप्रेजेंट करता है, यानी कि अच्छा या बुरा घटित होने के कुछ ना कुछ लक्षण देता है। और ये जो तिल होता है हमारे जीवन पे समय समय पर पॉजिटिव या नेगेटिव रिजल्ट्स देता रहता है। आज मैं आपको चेहरे पर अलग अलग जगह पर तिल होने के लक्षण और उनके प्रभाव बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, लाल किताब में भी हमारे शरीर के अलग अलग अंगों के बारे में बताया गया है कि आपकी नाक कैसी है, आपकी आंखें कैसी हैं, आपकी भौहें जो आईब्रोज होती हैं वो कैसी हैं, तो आपको जीवन में कैसे संघर्ष और कैसी उपलब्धियों की प्राप्ति होगी। कई बार आपने देखा होगा कुछ व्यक्ति काफ़ी जीवन में संघर्ष करते हैं और कुछ लोग अपने जीवन में काफ़ी उपलब्धियां, यानी कि उनकी जीवन जो होता है काफ़ी सॉफ्ट होता है और खुशमय होता है, जीवन में चीज़ें मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले हम माथे की बात करते हैं कि अगर आपके माथे पर तिल है, माथे पर अगर हम माथे की बात करें तो इसे लाल किताब में कहा जाता है पेशानी। पेशानी यानी कि जो कि मस्तक लगा, मस्तक पे आपके तिलक लगाने की जगह होती है, ये बृहस्पति की जगह मानी गई है। और यहाँ पर तिल आ जाए, बृहस्पति के स्थान पर तिल आ जाए, तो ये यहाँ पर कहीं ना कहीं जीवन में एक अच्छे संबंध क्रिएट करवा देता है, जीवन में इंसान के तरक्कियाँ दिलवाना शुरू कर देता है। इंसान को समय समय पर गैबी मदद यानी कि ऊपर वाले की शक्ति का अनुभव होता है और मुसीबतों में ऐसा व्यक्ति आगे पार भी लग जाता है। क्योंकि अगर हम तिल की बात करें तो तिल यहाँ पर कहीं ना कहीं शनि से संबंध रखते हैं और तिल हो गए, लहसुन हो गए या फिर बड़े निशान हो गए जिसे कदम भी कहा जाता है, ऐसे भी निशान इंसान के जीवन पे प्रभाव डालते हैं। और ये तिल अगर मान लीजिए व्यक्ति के दाहिने ओर यानी कि जो इंसान का राइट पार्ट होता है, राइट पार्ट पे अगर आ गया तो समझ लीजिए बहुत ही बढ़िया हो जाता है। तिल लेफ्ट में होगा तो उसका प्रभाव इतना कम होगा, पर राइट पोर्शन में आपके जो हिस्सा है ये नाक से आप डिवाइड करेंगे, नाक से डिवाइड करिए और आपका ये जो राइट पोर्शन है माथा, यहाँ पर कहीं पर भी तिल हो तो आप समझ लीजिए काफ़ी लकी हैं, आपके साथ प्रभु की शक्ति हमेशा रहेगी। ऐसे व्यक्ति जब भी कभी बड़ी मुसीबतों में फंस जाते हैं तो इनको ऊपर वाला कहीं ना कहीं मुसीबतों से निकाल लेता है। ऐसे व्यक्ति अपना अगर अच्छी तरह से परफॉर्मेंस दें और लोगों के साथ संबंध स्थापित करना शुरू करें, यानी कि ऊंचे ओहदे वाले लोगों से, तो इनके काम आगे बहुत जल्दी बढ़ जाते हैं और इनसे उनके संबंध भी अच्छे रहते हैं, ताकि जीवन में ऐसा व्यक्ति उनके संबंध या संपर्क में आके तरक्कियां कर सके। अब बात करते हैं हमारी भौहें, जिन्हें हम आईब्रोज कहते हैं। ये आपकी आईब्रोज हैं, आईब्रोज के भी लक्षण हैं। आज मैं आपको सिर्फ और सिर्फ तिल के बारे में बताने वाला हूं, बाकी और आने वाली ऐसी वीडियोस में भी आपको ऐसी जानकारियां दूंगा जिसमें कि आपके आईब्रोज कैसी हैं, आंखें कैसी हैं, वो लक्षण अलग हैं। पर यहाँ पर अगर ये आपकी आईब्रोज हैं, ये दो आईब्रोज हैं और इन दोनों के बीच में, अब यहाँ पर बीच की बात की जा रही है, इन दोनों के बीच में जहाँ पर बिंदी लगाई जाती है या तिलक लगाया जाता है, या ये नाक और आईब्रोज के बीच का थोड़ा सा हिस्सा, यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको अगर तिल है तो ये काफ़ी अच्छा है, उन लोगों के लिए अच्छा है जो लोग अब्रॉड में सेटल होना चाहते हैं या उनके अंदर इच्छा है कि वो कहीं दूसरी जगह सेटल हों और अपने जन्म स्थान से दूर जाके सेटल हों या विदेश में जाके सेटल हों, तो ऐसे लोगों को ये जो तिल है काफ़ी उनके जीवन में सपोर्ट करता है। अभी यात्राएं और ये चीज़ों को लेके भी वीडियोस आएगी। देखिए हर एक चीज़ के लिए अलग-अलग इन्फॉर्मेशन है, पर यहाँ पर तिल की इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। अब बात करते हैं मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम वाली। मान लीजिए किसी पुरुष की कुंडली में या स्त्री की कुंडली में लेफ्ट आई, जो आपकी बाईं आँख है, बाईं आँख के आसपास कहीं पर भी या बाईं आँख पर तिल है या बाईं आँख की पलक पर तिल है, तो समझ लीजिए ये कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ में दिक्कतें देने वाला होता है। व्यक्ति के जीवन में वो वैवाहिक जीवन का सुख नहीं मिलता है जो उसको मिलना चाहिए। अगर वो स्त्री है तो उसको ना ही रिस्पेक्ट ना ही रिगार्ड, एक तरीके से बस चल रही होती है गाड़ी धक्का मार। अब हम बात करते हैं मैरिड लाइफ में ही सुखों वाली। मान लीजिए किसी के ठोड़ी पर तिल है, जिसे हम चिन्ह बोलते हैं, आपकी ठोड़ी पर तिल है, ठोड़ी पर चाहे लेफ्ट हो चाहे राइट हो, तो ऐसा व्यक्ति भी अपने जीवन साथी को वो प्यार, स्नेह, आदर, रिस्पेक्ट नहीं देता है। ऐसे व्यक्ति कई बार दूसरी स्त्रियों के चक्कर में भी पड़ जाते हैं, या स्त्री है तो उसके अंदर वो एक अटैचमेंट और वो एक जिसे कहते हैं प्यार जगाने की जिज्ञासा, अपने हस्बैंड वाइफ के रिलेशन को सही करने की एक टेक्निक नहीं होती है। उस टेक्निक के ना होते हुए जीवन में कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ के सुखों में बाधा क्रिएट होती है, जो कि मैरिड लाइफ में एक, एक मुख्य हिस्सा हो जाता है, क्योंकि वैवाहिक जीवन एक तरीके से हस्बैंड वाइफ के एक तालमेल से चलता है। अगर एक गर्म है तो एक को नरम होना चाहिए, अगर दोनों ही गर्म होंगे तो आप समझ सकते हैं किस तरह का घमासान मचता है। अब किसी के होठ पर तिल है, जैसा कि आप जानते ही हैं होठ पर तिल काफ़ी कामुकता देता है। इंसान के अंदर एक काम वासना के ख्याल या फिर ऐसे व्यक्ति अपना समय जो इम्पोर्टेंट समय होता है वो इन ख्यालातों में निकाल देता है। आपने देखे होंगे कई लोग मुंगेरी लाल के हसीन सपने वाले, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अगर बैठ जाएं चार पांच लोग और उनमें कहीं महिला है तो ऐसे व्यक्ति उस महिला से संपर्क बनाने की बहुत जल्दी कोशिश करते हैं। अगर महिला है तो उसके अंदर भी एक अट्रैक्शन होगी, महिला के भी अगर चेहरे पर तिल है, वो खासकर होंठ के हिस्से पर, अगर ये होंठ के अगर हम लेफ्ट या राइट कहीं पर भी देखें तो ऐसी महिलाएं भी पुरुषों को काफ़ी जल्दी अट्रैक्ट करती हैं। ऐसे लोगों की अक्सर देखा जाए तो मैरिड लाइफ कई बार एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर या किसी ना किसी प्रकार के शक के दायरे में आने के कारण डिस्टर्ब भी रहती है। तो इन लोगों को काफ़ी ज़्यादा सजग रहना चाहिए। अपने हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस को स्ट्रॉन्ग करिए, अपनी बॉन्डिंग को स्ट्रॉन्ग करिए और अपने अंदर इस तरह का विश्वास पैदा करिए कि ना ही हस्बैंड आप पर शक कर सके, ना ही आप हस्बैंड पर शक करो।
कि आपका वैवाहिक जीवन सही चलता रहे। अब हम बात करते हैं धन के लिए। जो लोग धन को लेके काफ़ी परेशान रहते हैं, इंसान स्ट्रगल ज़्यादा करता है, व्यक्ति पैसों को लेके किल्लत बनी रहती है, क्योंकि पैसा एक सबसे बड़ी ज़रूरत है आज की डेट में। आज की डेट में अगर पैसा नहीं है तो आप समझ लीजिए ना ही ज़रूरतें पूरी कर पाओगे और आपका कॉन्फिडेंस वैसे ही डाउन रहेगा, क्योंकि आपके अंदर हमेशा एक कॉम्प्रोमाइज़ करने की भावना जग जाती है। आप दूसरों को देखते हो पर आपने आपको ये कह के तसल्ली दे देते हो कि छोड़ यार, मैं नहीं कर पाऊँगा, पैसा नहीं है। तो जो लोग ऐसे हैं और ख़ासकर उनके होठ अगर हम देखें तो अब पहले ऊपर वाले होठ की बात की, अब हम नीचे वाले होठ की तरफ आते हैं। नीचे वाले होठ की तरफ कहीं पर भी आपको तिल दिखाई दे जाए, तिल चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, अगर तिल दिखाई दे जाए तो ऐसे तिल को इंसान के जीवन में एक तरह से फाइनेंशियल स्ट्रगल का सूचक माना जाता है। और ये फाइनेंशियल स्ट्रगल इंसान के जीवन में हर तरह से आता है, चाहे वो इंसान पैसे जोड़ ना पाए, ज़्यादा खर्चा हो, असमय अकारण खर्चे जीवन में आते हों, पैसा लेकर कोई भाग जाए, पैसा कहीं पर फंस जाए, पैसा गलत जगह पे इन्वेस्ट कर दिया हो, या फिर जीवन में इतना संघर्ष हो कि इंसान की रोज़ी रोटी का गुजारा मुश्किल से होता हो। तो चलिए अब चेहरे की काफ़ी हमने बात कर ली, बाकी और भी वीडियो आएंगी। अब हम बात करते हैं कान के बारे में, जिसके भी कान पर तिल हो। ऐसा अक्सर कहा जाता है कि ये कान का बहुत पैना है, यानी कि कान का बहुत तेज़ है, बहुत सी बातों को सुन लेता है। पर ये कान पर तिल होना व्यक्ति के कहीं ना कहीं हेल्थ को प्रॉब्लम देता है। ऐसे लोग मरण अवस्था से भी बाहर आते हैं, यानी कि ऐसे लोगों के जीवन में कहीं ना कहीं ऐसे संकट ज़रूर आते हैं जो कि उसकी आयु पर हों। ऐसे व्यक्ति कभी कभी बहुत बीमार हो जाते हैं, इनको बचपन में भी काफ़ी तकलीफ़ रहती है। बचपन का मुख्य हिस्सा 12 साल तक एक तरह से इनके जीवन में संकट और परेशानियां देने वाला होता है। कई माँ बाप देखे होंगे बच्चों को हमेशा हॉस्पिटल ही लिए घूमते रहते हैं, क्योंकि वो ज़रा ज़रा से मौसम के बदलाव में परेशानियां उनके जीवन में आ जाती हैं। कहीं सर्दी ज़ुकाम, कहीं पेट की तकलीफ़, कहीं बुखार, कहीं कुछ। बच्चों में तो ये आम तौर पर अक्सर लगा रहता है। अगर हम बड़ों की बात करें तो बड़े लोग भी स्वस्थ नहीं रहते हैं, उनके जीवन में हमेशा दुख लगे रहते हैं। किसी न किसी प्रकार की उनको शरीर में दिक्कत रहती है, चाहे वो जोड़ों की दिक्कत हो, चाहे वो उनके पेशाब की या फिर स्किन की दिक्कत हो, क्योंकि यहाँ पर केतु के हिस्से पर कान पर तिल आ जाना। देखिए तिल जितने भी होंगे अगर हम देखें तो ये शनि राहु केतु से ही एक तरह से कॉम्बिनेशन से बनते हैं, पर इन पर मुख्य प्रभाव केतु का आता है। केतु का मुख्य प्रभाव आता है, पर यहाँ पर जब कॉम्बिनेशन ही तीन ग्रहों का है तो इस तरह से ये तीन तरह से हमारे जीवन में असर देते हैं। राहु के भी असर देंगे, शनि के भी असर देंगे और साथ ही साथ केतु के तो आएंगे ही आएंगे।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी WhatsApp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
तो इस तरह से आपके जीवन पर अगर मान लीजिए केतु के बुरे असर हैं तो सबसे पहले यहाँ पर उपाय भी केतु का होगा और डिपेंड करता है कि आपको अगर ये कहीं फाइनेंशियल प्रॉब्लम दे रहे हैं, कहीं आपकी हेल्थ की प्रॉब्लम दे रहे हैं, ओवरऑल कहीं पर भी आपके तिल जो है गलत स्थान पर है। अब ये अच्छे स्थान भी मैंने आपको बताया, गलत और स्थान भी आने वाली वीडियोस में हम कवर करेंगे। इन वीडियोस को पार्ट में डिवाइड करके हम और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेंगे। अगर मान लीजिए केतु का कहीं पर भी बुरे प्रभाव आते हैं तो ऐसे केस में उस जगह पर आपको तिल पर, अगर मान लीजिए मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है तो उस जगह पर आप दूध पीते हैं तो दूध थोड़ा सा उस तिल पे लगाते रहिए। अगर आपके माथे पर तिल है, आपकी कानों पर तिल है, हेल्थ की प्रॉब्लम्स है, कानों पर तो जनरली हम लगाते ही हैं केसर का तिलक। इस तरह से आप जगह जगह जहाँ पर हम केसर नहीं लगा सकते या कुछ नहीं लगा सकते वहाँ पर हम दूध का प्रयोग कर सकते हैं। दूध कच्चा हो चाहे पक्का हो, कोई भी हो, अगर आप लगाते रहोगे तो उस जो तिल के प्रभाव हैं बुरे, उनसे बचाव होता रहेगा। और इसके साथ साथ आपको केतु को ज़रूर शुभ करना है, क्योंकि केतु हमारे साथ हर वक्त रहता है। कैसे रहता है? केतु हमारे अच्छे कर्म हैं जो कि हमारे साथ सदा ही रहते हैं। राहु जो कि हमारा साथ कभी-कभी छोड़ देता है। कैसे छोड़ देता है? मान लीजिए आपकी परछाई अगर राहु है तो परछाई भी आपका साथ छोड़ती है, क्योंकि रोशनी का जब भी हमारे ऊपर किसी प्रकार से प्रभाव ना हो तब हमारी परछाई भी नहीं होती है। पर केतु एक ऐसी एनर्जी है जो कि अनसीन एनर्जी है, आपकी दैवीय कृपा से जुड़ी हुई एनर्जी है जो कि हमारे साथ हमेशा रहती है। और केतु को शुभ करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए बहुत सी वीडियोस हैं जो कि मैं बना चुका हूँ। केतु के अलग-अलग भाव के हिसाब से लक्षण क्या हैं या इनकी परेशानियाँ क्या-क्या हैं। जिनके पास कुंडली भी नहीं है वो भी लक्षणों के हिसाब से अपने केतु के उपाय कर सकते हैं। सिंपल उपाय यह है, केतु के लिए कुत्ते की सेवा करें। अगर कुत्ते की सेवा करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। जानवर, पक्षी या फिर कीड़े मकोड़े जैसे चींटियाँ वगैरह होती हैं, इनके उपाय करना हमारे जीवन में कर्म है और इन्हीं कर्मों से हम दूर जाते जा रहे हैं। इसीलिए आजकल के समय में यही कर्म उपाय का हिस्सा बन चुके हैं। उपाय के रूप में आप इनको करते हो, क्योंकि जिन चीज़ों से दूर जाते हो उन्हीं की शक्ति और उन्हीं की कृपा आपको नहीं मिलती है, जिस वजह से परेशानियां आती हैं। बाकी मिलते हैं और वीडियोस में ऐसे ही बेहतरीन जानकारियां लेके फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।